Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome to my YouTube channel BAMS first year. So guys, आज की वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर 9 Astang Hridaya का, जिसका नाम है Dravyadi vigyan। तो चैप्टर को हम क्या बोलते हैं हिंदी में? अध्याय। तो हमारा जो आज का अध्याय है वो है Dravyadi vigyan। तो अब तुम्हें द्रव्य का मतलब पता चल गया होगा, मैम ने द्रव्य द्रव द्रव्य द्रव्यानी विज्ञान पढ़ा दिया है इससे पहले Astang Hridaya का। इसके आगे हम इसको कंटिन्यू करते हैं द्रव्य को। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि इस चैप्टर के अंदर हमें कौन-कौन से अपने टॉपिक कवर करने हैं। तो सबसे पहले इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं रस के बारे में। रस भेद्य अध्याय इससे चैप्टर नंबर 10 है, इससे नेक्स्ट चैप्टर है, वो भी मैं इसके बाद पढ़ाऊंगा तुम्हें, लेकिन थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में इस चैप्टर में तुम्हें उसका देने वाला हूँ। रस का मतलब क्या होता है? टेस्ट। सेकंड, इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं द्रव्य के गुण। गुण का मतलब क्या होता है? क्वालिटी। कौन कौन सी क्वालिटी प्रेजेंट होती है द्रव्य के अंदर। नेक्स्ट पढ़ेंगे इसके अंदर हम वीर्य। वीर्य मतलब होता है स्ट्रेंथ। एंड then विपाक। विपाक क्या होता है मैं आपको वीडियो के अंदर बताऊंगा कि विपाक किसको बोलते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम आज की इस वीडियो को। सबसे पहले इसमें एक टर्म आई है द्रव्य। तो द्रव्य क्या होता है? द्रव्य एक ऐसा पदार्थ है जो पंच महाभूत से मिलकर बना होता है। सिंपली बस इसमें और कुछ भी नहीं है। तो द्रव्य क्या है? पंच महाभूत से मिलकर बना है। यहाँ हम लिखेंगे पंच महाभूत। पंच महाभूत कौन कौन से होते हैं? जैसे पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, ये हमारे पांच महाभूत होते हैं और इससे मिलकर बना होता है द्रव्य। और द्रव्य के अंदर पांचों महाभूत प्रेजेंट होते हैं, लेकिन जिस महाभूत की प्रधानता द्रव्य के अंदर होती है उस द्रव्य को उसी नाम से जाना जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जैसे अगर हम बात करते हैं किसी द्रव्य के अंदर पृथ्वी महाभूत की प्रधानता है तो उसको हम बोलते हैं पार्थिव द्रव्य। उसको हम क्या बोलेंगे? पार्थिव द्रव्य। इसी तरीके से अगर किसी के अंदर जल महाभूत की प्रधानता है उसको हम बोलेंगे जलीय द्रव्य। इसी तरीके से वायु की प्रधानता से हम बोलेंगे उसे वायवीय द्रव्य। एंड नेक्स्ट आग्नेय द्रव्य एंड आकाशीय द्रव्य। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर आदि। इस तरीके से हम द्रव्य का नाम लेते हैं। अब हम कंपेयर करने वाले हैं द्रव्य को रस से। तो देखो, अगर हम बात करते हैं द्रव्य की, जिस तरीके से एक द्रव्य के अंदर एक द्रव्य के अंदर सारे महाभूत प्रेजेंट होते हैं, इसी तरीके से एक द्रव्य के अंदर सारे रस प्रेजेंट होते हैं, लेकिन जिस महाभूत की प्रधानता होती है उससे उसी रस का उत्पादन होता है। यह तुम्हें नेक्स्ट चैप्टर में समझ आएगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो जैसे मैं सपोज यहाँ पर लिख रहा हूँ एक लाइन, कोई भी द्रव्य एक रस वाला नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि उसके अंदर सारे महाभूत प्रेजेंट होते हैं, तो उसके अंदर सारे ही रस प्रेजेंट होंगे। लेकिन जिस महाभूत की अधिकता से जो रस उत्पन्न होगा वो हमें उस द्रव्य के अंदर दिखेगा, और वही उसके हमने यहाँ पर नाम लिख दिए हैं। ठीक है, तो अब बात आती है रस क्या होता है। मैं यहाँ पर रस के बारे में एक लाइन लिख देता हूँ। द्रव्यों में जो स्वाद, स्वाद मतलब टेस्ट, व्यक्त होता है उसे रस कहते हैं। रस मतलब टेस्ट कहते हैं। अब मैंने यहाँ पर बोला कोई भी द्रव्य एक रस वाला नहीं होता। तो सपोज करो हमने कुछ मीठा खाया, मीठे के अंदर और भी रस प्रेजेंट होंगे लेकिन वो हमें स्पष्ट नहीं होते, तो उनको क्या बोलेंगे? तो जो स्पष्ट हो रहा है उसको तो हमने बोल दिया रस, जो स्पष्ट नहीं होता उसको हम बोलते हैं अनुरस। तो यहाँ पर अनुरस के बारे में मैं लिख रहा हूँ, अनुरस जो स्वाद अस्पष्ट रहता है या कुछ देर के बाद स्पष्ट होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने जामुन खाई, जामुन खाते हैं तो सबसे पहले हमें खट्टा खट्टा लगता है, उसके बाद हमारा मुंह कषाय हो जाता है। तो जो कषाय रस बाद में उत्पन्न हो रहा है उसको हम बोलते हैं अनुरस। जो उसका मेन रस है वो क्या है? खट्टा, मतलब उसे हम बोलेंगे रस। तो यहाँ पर लिखना है अनुरस में जो स्वाद अस्पष्ट रहता है या फिर थोड़ी देर के बाद स्पष्ट होता है उसको हम अनुरस कहते हैं। इसके आगे लाइन ऐड कर लेना, या थोड़े समय बाद स्पष्ट होता है उसको हम अनुरस कहते हैं। अब इसके बाद जो, जो हम रस के बारे में पढ़ेंगे वो इसके नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर टेन में। अब हम स्टार्ट करते हैं द्रव्य के गुण के बारे में। तो यहाँ पर मैं हेडिंग लिख रहा हूँ, द्रव्य के गुण। द्रव्य के गुण, ये मैंने फिजियोलॉजी में चैप्टर कंप्लीट कर दिया है वैसे, लेकिन मैं यहाँ पर तुम्हें फिर से रिवाइज करवा देता हूँ। तो द्रव्य मैंने तुम्हें यहाँ पांच प्रकार के बताया, पार्थिव, आप्य मतलब जलीय कह सकते हैं, आग्नेय, वायवीय और आकाशीय द्रव्य। तो इनके गुण क्या होंगे और ये कार्य क्या क्या करते हैं हम इसके अंदर यही पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं एक टेबल बना रहा हूँ, टेबल फॉर्मेट में मैं तुम्हें समझाने वाला हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने द्रव्य पांच टाइप के बताया, पहला कौन सा? पार्थिव। इसी तरीके से सेकंड आप्य, आप्य मतलब जलीय, जल को आप भी बोलते हैं। नेक्स्ट आता है इसके अंदर आग्नेय द्रव्य, फोर्थ आता है इसके अंदर वायव्य द्रव्य, फिफ्थ आता है इसके अंदर आकाशीय द्रव्य। तो इसी तरीके से पांच टाइप के द्रव्य हमें पढ़ने हैं। अब हम पढ़ेंगे इसके गुण। यहाँ मैं गुण लिख देता हूँ इस तरीके से, इसके नीचे मैं इसके गुण लिखता रहूँगा और यहाँ पर मैं लिखता रहूँगा इसके कर्म, इसके कार्य क्या होते हैं हमारे शरीर के अंदर। लिख देना यहाँ पर शारीरिक कार्य, शारीरिक कार्य या फिर कर्म। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं पृथ्वी महाभूत की, तो पृथ्वी महाभूत गुरु होती है, हम सबको पता है। गुरु मतलब हैवी, स्थूल, सूक्ष्म नहीं होती है, स्थूल होती है मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी होती है। थर्ड गुण आता है इसके अंदर, ये स्थिर रहती है, एक ही जगह रहती है, और खर मतलब रफ रहती है। अब आई होप मुझे ये लिखने की ज़रूरत नहीं है इनके मीनिंग, ये सब आपको याद हो गए होंगे, लेकिन अगर याद नहीं हुआ फिर भी तुम इसके ऊपर लिख लेना जैसे जैसे मैं बोलता जा रहा हूँ। अगर हम बात करते हैं आप्य की, तो आप्य के गुण हो गए जैसे शीत, ये ठंडा होता है, कोल्ड, ये भी क्या होता है, गुरु होता है मतलब हैवी। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, ये स्निग्ध होता है, ठीक है, स्निग्ध का मतलब आपको पता है। फिर ये मंद होता है मतलब स्लो होता है और गाढ़ा होता है। तो <clears throat> इसको भी आप नोट कर लेना। हम नेक्स्ट बात करेंगे आग्नेय द्रव्य की। आग्नेय द्रव्य होते हैं रुष्क मतलब रफ, तीक्ष्ण मतलब पेनिट्रेटिंग, उष्ण मतलब हॉट, विशद मतलब स्वच्छ मतलब क्लियर रहने वाले, और सूक्ष्म, सूक्ष्म मतलब माइन्यूट। ये गुण हो गए आग्नेय द्रव्य के। तो हम ये चीज़ पढ़ क्यों रहे हैं, तो इसे पढ़ने का एक रीज़न है। जैसे कोई हमारे पास पेशेंट आएगा, उसका ट्रीटमेंट हमें करना है, तो उसके ट्रीटमेंट करने से पहले हम ये देखेंगे कि जो हम उसे औषधि दे रहे हैं उसके अंदर कौन-कौन से गुण हैं, मतलब जो औषधि के अंदर द्रव्य होगा उस द्रव्य के अंदर कौन-कौन से गुण हैं, किस-किस महाभूत की प्रधानता है, तो इसलिए हम इस चीज़ को पढ़ रहे हैं। अब नेक्स्ट पढ़ेंगे इसके अंदर हम वायव्य द्रव्य। वायव्य द्रव्य के अंदर जैसे कि रुष्क, विशद, विशद मतलब होता है क्लियर स्वच्छ, और ये लघु गुण वाला होता है। अगर मैं बात करता हूँ आकाशीय द्रव्य, तो आकाशीय द्रव्य भी सूक्ष्म होता है, माइन्यूट होता है, विशद होता है, क्लियर स्वच्छ एंड लघु, लघु मतलब लाइट वेट वाला होता है, हल्का होता है। तो ये सारे गुण हो गए पांचों द्रव्य के। अब हम बात करेंगे इनके कर्म की, जो ये हमारी बॉडी के अंदर फंक्शन करते हैं। ये चीज़ मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, इसके अलग जो चीज़ पढ़ानी है वो मैं इसके बाद पढ़ाऊंगा। तो ये हमारी बॉडी के अंदर जैसे गुरु है तो हमारी बॉडी के अंदर ही क्या लाएगा, गुरुता लाएगा, स्थिरता लाएगा, स्थिरता मतलब स्टेबिलिटी लाएगा। तो इस तरीके का काम ये करेगा। अगर ये स्निग्ध है तो हमारी बॉडी के अंदर स्नेहन, गीलापन, क्लेदन ये प्रोड्यूस करेगा। अगर मैं बात करता हूँ आग्नेय की, ये उष्ण है तो हमारी बॉडी के अंदर ये उष्ण प्रोड्यूस करेगा। अगर मैं बात करता हूँ वायव्य की, ये रोश के तो लघु है, लाइट होगा हमारी बॉडी के अंदर और रफनेस प्रोड्यूस करेगा। ये सारी चीज़ें तो मैं पढ़ा चुका हूँ, इसे जल्दी जल्दी रिवाइज करवा रहा हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है इसके अंदर आकाशीय द्रव्य। ये सूक्ष्म होगा, माइन्यूट होगा, लघु होगा, लाइट और स्वच्छ हमारी बॉडी को, जो हमारी स्किन है उसको स्वच्छ करेगा, ठीक है। हमारी बॉडी की स्किन को स्वच्छ करने का काम करता है विशद गुण। तो ये सारे इसके कर्म हो गए। इसके बाद तुम इसको यहाँ पर नोट डाउन कर लेना। अब जो इसमें इंपॉर्टेंट बात मैं पढ़ाने वाला हूँ यहाँ पर, वो पढ़ाने वाला हूँ मैं, जो द्रव्य है वो दो प्रकार के माने गए हैं। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ इस तरीके से, द्रव्य दो प्रकार के होते हैं। पहला छेदनीय द्रव्य और दूसरा होता है इसके अंदर उपशमनीय द्रव्य। तो सबसे पहले हम छेदनीय के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो जो छेदनीय द्रव्य है यह क्या कहता है? <clears throat> तो जो छेदनीय द्रव्य है ये क्या कहता है? तो देखो, जैसे हमारी बॉडी के अंदर विकृत अवस्था आ गई, विकृत अवस्था आ गई, सपोज हमारी बॉडी के अंदर वात पित्त कफ दोष इंक्रीज हो गए, बढ़ गए, हमें क्या करना है, उनको शांत करना है। तो दो तरीके होंगे उसको, या तो हमारी बॉडी से उसको रिमूव कर दें या फिर हमारी बॉडी के अंदर ही उसको शांत कर दें। तो छेदनीय द्रव्य वो द्रव्य होते हैं, मतलब वो औषधि हम लेते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर से वात पित्त कफ का छेदन कर दें, उन बढ़े हुए वात पित्त कफ को बाहर निकाल दे, वो द्रव्य कहलाते हैं छेदनीय द्रव्य। और ऐसे द्रव्य जो हमारी बॉडी के अंदर जो वात पित्त कफ बढ़ गए हैं, कोपित हो गए हैं, उनको हमारी बॉडी के अंदर ही शांत कर दे, ऐसे द्रव्य को हम बोलते हैं उपशमनीय द्रव्य। समझ आ रही है बात? तो यहाँ पर हमें लिखना है यह शरीर, यह शरीर कुपित दोषों का छेदन कर शरीर से निकाल देते हैं। किस प्रकार से निकाल देंगे? जैसे सपोज करो हमने कोई ऐसा द्रव्य लिया जो हमारी बॉडी के अंदर वात पित्त कफ बढ़ गया, उसको बाहर निकालना, तो वो क्या करेगा, अपनी शक्ति से वात पित्त कफ को तोड़ तोड़ कर, मरोड़ कर, आपस में उससे लिपट कर, कुछ भी कर कर उसका छेदन कर देगा, अलग अलग कर देगा। छेदन का मतलब होता है यहाँ पर अलग अलग, उसको अलग अलग कर कर हमारी बॉडी से बाहर निकाल देगा। ठीक है, समझ आ रही है बात? अब दूसरा आता है इसके अंदर उपशमनीय। तो यहाँ मैं उपशमनीय के लिए पॉइंट लिख रहा हूँ। यह द्रव्य कुपित दोषों को शरीर में ही शांत कर देते हैं। ठीक है, तो दो प्रकार के द्रव्य होते हैं हमारे पास, एक छेदनीय द्रव्य और एक उपशमनीय द्रव्य। छेदनीय द्रव्य वो द्रव्य होते हैं जो कुपित दोषों को हमारे शरीर के अंदर से बाहर निकाल देते हैं। इसको तुम्हें और थोड़ा सा एलोबरेट करके लिखना है, अपनी बुक से देख लेना। ठीक है, और जो उपशमनीय द्रव्य होते हैं वो ऐसे द्रव्य होते हैं जैसे हमारी बॉडी के अंदर अगर वात पित्त कफ बढ़ गए हैं तो उसको हमारी बॉडी के अंदर ही शांत कर देते हैं। तो ये दो प्रकार के द्रव्य आई होप आपको समझ आ गए होंगे। अब हम बात करेंगे कि हम द्रव्य के गुणों को किस तरीके से चेंज कर सकते हैं, उसके अंदर हम किस तरीके से थोड़ा बहुत बदलाव ला सकते हैं। जैसे मैं तुम्हें यहाँ एग्जांपल देता हूँ दही का। ठीक है, तो जो दही होती है, दही वैसे दही का गुण होता है गुरु, है ना, हैवी होती है दही। लेकिन अगर हम दही के अंदर जीरा और नमक डाल देते हैं तो उससे वो लघु हो जाती है। तो इस तरीके से हम इसमें मैनिपुलेशन कर सकते हैं द्रव्यों के अंदर। और एक एग्जाम्पल इसका और आता है, अगर हम घी को और मधु को, घी मतलब घृत, घृत मतलब घी और मधु मतलब शहद, अगर हम इसको अलग-अलग मात्रा में लें, मतलब अगर हमने 1 ग्राम दही ली है, अगर हम 1 ग्राम ही मधु ले लेंगे, शहद ले लेंगे, तो ये हो जाएगी सम मात्रा। और विषम मात्रा हो जाएगी, हमने 5 ग्राम ले लिया शहद और 1 ग्राम ले लिया उसके अंदर घी, तो ये हो जाएगी विषम मात्रा। तो अगर हम विषम मात्रा में यूज़ करते हैं घी को और मधु को, मतलब शहद को अगर हम लेते हैं विषम मात्रा में, तो ये हमारे लिए हानिकारक नहीं होती, ये हमें जीवन देती है। लेकिन अगर हम इसको सम मात्रा में यूज़ कर लेंगे तो ये हमारी बॉडी के अंदर विष बनाएगी, मतलब जहर बनाएगी, पॉइजन बनाएगी। तो यहाँ पर हम इसमें कुछ मैनिपुलेशन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं इसके बारे में, जैसे द्रव्य दही, जो दही का द्रव्य है की प्रकृति गुरु है, किंतु उसमें जीरा नमक डालकर दोनों से तर्क तैयार, जो मतलब हमें प्रोडक्ट मिलेगा दोनों से मिलने के बाद ज़ीरा और नमक से, वह लघु हो जाता है, वह लघु होता है। तो इस तरीके से यहाँ पर हम मैनिपुलेशन कर सकते हैं द्रव्यों के अंदर। इस तरीके से यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं दूसरा एग्जाम्पल इसका। अगर हम घी को, घी को घृत बोलते हैं और शहद को बोलते हैं मधु, अगर हम इसको विषम मात्रा में यूज़ करेंगे तो ये हमारी बॉडी को जीवन प्रदान करेगी, ठीक है, मतलब इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं आएगा, तो ये जीवनीय होगी। लेकिन हम अगर इसी को ही घी को और मधु को हम सम मात्रा में ले लेते हैं, सम मतलब अगर हमने 5 ग्राम ही घी लिया, 5 ग्राम ही हमने शहद लिया, तो ये हमारी बॉडी के अंदर विष प्रोड्यूस करेगी, पॉइजन प्रोड्यूस करेगी, जिसकी वजह से ये मृत्यु कारक बन जाती है। समझ आ रही है इतनी बात द्रव्य में? तो द्रव्य में हमने अब तक पढ़ा क्या, तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि हमने अब तक द्रव्य में कितना पढ़ लिया। तो सबसे पहले हमने द्रव्य के अंदर पढ़ा कि द्रव्य के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ टॉपिक पढ़ने हैं। रस पढ़ना है, गुण पढ़ना है, इसका वीर्य पढ़ना है, विपाक पढ़ना है। तो मैंने यहाँ पर रस कंप्लीट कर दिया जितना इस चैप्टर के अंदर है। बाकी जो रस के बारे में बात करेंगे हम इसके नेक्स्ट चैप्टर में करने वाले हैं। अब बात आती है इसके गुण की। अगर हम बात करते हैं गुण, तो गुण अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, इसके सिर्फ दो गुण, गुण बचे हैं, जैसे वामक और विरेचक गुण क्या क्या होता है इसका वो बचा है, तो वो मैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर दूंगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी।
अब वीर्य भी और विपाक भी हो सकता है मैं सेकंड वीडियो में ही इस चैप्टर को कंप्लीट कर दूं। तो अगर मैं बात करता हूँ द्रव्य की, द्रव्य पंच महाभौतिक होता है, कौन कौन सा होता है वो मैंने तुम्हें यहाँ पर एक्सप्लेन किया। रस क्या होता है और अनुरस क्या होता है मैंने तुम्हें यहाँ पर ये बताया। इसके बाद मैंने तुम्हें द्रव्य के गुण बनाने बताने स्टार्ट करे, जो मैंने फिजियोलॉजी की वीडियो में भी बता रखे हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो यहाँ पर पॉपअप आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर इसलिए मैं जल्दी जल्दी इसको एक्सप्लेन करते हैं ताकि आपका पहले वाली चीज़ रिविजन हो जाए। अब इसके बाद मैंने तुम्हें पढ़ाया कि द्रव्य दो प्रकार के होते हैं। एक द्रव्य वो जो हमारी बॉडी के अंदर बढ़े हुए दोषों को बाहर निकालता है, एक द्रव्य वो जो हमारी बॉडी के अंदर दोष बढ़ गए हैं उसको हमारी बॉडी के अंदर ही शांत कर देता है। जो हमारी बॉडी के अंदर से बढ़े हुए दोषों को बाहर निकालता है ऐसे द्रव्य को हम बोलते हैं छेदनीय द्रव्य। जो हमारी बॉडी के अंदर ही दोषों को शांत कर देता है ऐसे द्रव्य को हम बोलते हैं उपशमनीय द्रव्य। चीज़ों को समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तुम्हें आगे तक हेल्प होने वाली है इन चीज़ों से। फिर मैंने तुम्हें पढ़ाया कि हम द्रव्यों के अंदर मैनिपुलेशन भी कर सकते हैं। जैसे एक द्रव्य है दही, दही द्रव्य के जो प्रकृति है वो गुरु है, मतलब ये हैवी होती है दही, लेकिन अगर हम इसके अंदर ज़ीरा और नमक डाल के खाएँ तो ये लघु हो जाती है, लाइट हो जाती है, ईजिली डाइजेस्ट हो जाती है। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं घी की और शहद की, अगर हम इसको अलग अलग मात्रा में लें, विषम मात्रा में लें, तो ये हमारी बॉडी को जीवनीय देगी, मतलब कोई हानिकारक नहीं होगी हमारी बॉडी के लिए। लेकिन अगर हम इसको सम मात्रा में ले लेते हैं, अगर हमने पाँच ग्राम और पाँच ग्राम ये दोनों चीज़ एक साथ ले ली तो ये विष का काम करेगी, हमारी बॉडी के अंदर पॉइजन बनाएगी और हमारे लिए मृत्यु कारक होगी। मैंने तुम्हें इस वीडियो में इतना समझाया, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके गुण को आगे कंटिन्यू करूंगा, बस पाँच मिनट का बचा है, लेकिन हम नेक्स्ट वीडियो में ही उसको देख लेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अपनी प्रॉब्लम हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।